गायों को कितना चारा, कैसे, कौन सा खाना हम देना चाहिए। जैसे कि आप जानते हैं, तीन प्रकार की गाय हमारा पास रहते हैं। जो साधारण गाय है, दूध नहीं देते। दूसरा गाय जो है, जो दूध देती है, और तीसरा गाय है जो गर्भवती है, गाभिन है। वो गाभिन गाय भी दो प्रकार होते हैं, जैसे कि दूध देने वाले गाभिन गाय और बिना दूध देने वाले या दूध नहीं देने वाले गाभिन गाय। ये सभी गाय को कैसे वैज्ञानिक उपाय से हम खाना खिलाएं? कई बंधुगण, कई मित्रों ने ये सवाल पूछा, तो हम चर्चा करेंगे पहले कैसे साधारण गाय को हम क्या खिलाएं। एक साधारण गाय को भूसा, जिसको स्ट्रॉ बोलते हैं, हर दिन 6 किलोग्राम, घास 20 से 25 किलोग्राम, और जो जीवन धारण के लिए उसका वजन देखते देंगे। जैसे कि 100 किलोग्राम का वजन है तो आधा किलो दाना देंगे, चोकर जो मिलता है कंसंट्रेट उसको देंगे। अगर 200 किलो है तो 1 किलो देंगे। तो हर 100 किलोग्राम जो बॉडी वेट है इसके लिए आधा किलो जीवन धारण दाना देंगे। तो एक साधारण गाय के लिए हर दिन भूसा यानी स्ट्रॉ 6 किलोग्राम, घास 20 से 25 किलोग्राम और दाना कंसंट्रेट फूड हर 100 किलोग्राम वजन की गाय के लिए आधा किलो देना चाहिए। अगर दूध देने वाले गाय हैं तो क्या देंगे? जो भूसा है हर दिन 6 किलोग्राम, घास 20 से 25 किलोग्राम और उसका जीवन धारण के लिए हर 100 किलोग्राम के लिए आधा किलो, हर लीटर दूध देने के लिए 400 ग्राम का दाना देंगे। अगर गाय फिर गाभिन है, 6 महीना की या 6 महीना की अधिक गाभिन है, तो इसलिए इसके लिए और 1 किलो ज्यादा दाना देना चाहिए। मैं एक उदाहरण देता हूं। मेरा एक गाय है, 400 किलोग्राम की वजन होगा, वो 10 लीटर दूध दे रही है और 6 महीना की गाभिन है, तो कितना दाना कितना घास मैं खिलाऊं?
ये 400 किलोग्राम वाली वजन वाली जो गाय है, गोमाता है, 10 लीटर दूध दे लिए दे रही है। इनके लिए जो भूसा है हर दिन 6 किलोग्राम, घास 20 से 25 किलोग्राम के लिए हर 100 ग्राम को 100 किलोग्राम को आधा किलो देना चाहिए और हर 1 लीटर दूध के लिए 400 ग्राम। तो गाय के वजन 400 हो गया, तो 2 किलोग्राम देंगे जीवन धारण के लिए। 10 लीटर दो दे, दूध दे रही है, मतलब 10 गुना 400 ग्राम 4 किलो दाना देना चाहिए। तो ये जो गाय मेरे ग्रा, गा, दूध दे रही है हर दिन, भूसा 6 किलोग्राम, घास 20 से 25 किलोग्राम, दाना 400 केजी के लिए 2 किलो जीवन धारण के लिए, 10 लीटर दूध के लिए 4 केजी, ऐसे 6 किलो देना है, 6 किलो। अगर गाभिन है तो और 1 किलो ज्यादा, तो 7 किलो हो गया। दूध दे रही है, गाभिन है 6 महीना की ऊपर और उसका शरीर का वजन 400 किलोग्राम है, तो हम कितने देंगे? भूसा 6 किलोग्राम, घास 20 से 25 किलोग्राम, 7 किलोग्राम दाना देंगे हर दिन। उसको 2 भाग करेंगे, एक हिस्सा सुबह देंगे आधा और एक हिस्सा शाम को देंगे, तभी ये अच्छा रहेगा। गाय के लिए जो गाभिन गाय है कभी-कभी दूध नहीं देते, तो दूध देने वाला जो है 1 किलो प्रति 400 ग्राम का दाना वो नहीं देंगे, उसका जीवन धारण के लिए दाना देंगे, भूसा देंगे 6 किलोग्राम, घास देंगे 20 से 25 किलोग्राम, गाभिन के लिए 1 किलोग्राम देंगे और वजन के हिसाब से हम जीवन धारण की दाना देंगे। और 2 हिस्सा करेंगे उसको, सुबह एक हिस्सा, शाम को एक हिस्सा। आशा करता हूं जितने बंधुवर्ग हैं गोपालन करते हैं, गायों में रुचि रखते हैं और अपना घर में गाय रखे हैं, गौशाला में गाय रखे हैं, सबके लिए ये वैज्ञानिक सम्मत तथ्य।
चारा देने का ये उपाय है। आशा आप इसको चर्चा करें अपने बंधुवर्ग के साथ, उसको शेयर भी करें। आज इतना ही, फिर अगले दिन चर्चा करेंगे। विदाई दीजिए, नमस्कार। विदाई दीजिए।